हेलो फ्रेंड्स कुक वेट टेस्ट चैनल में आपका हर्दिक स्वागत है आज हम बनाएंगे मुंबई स्ट्रीट स्टाइल तवा पुलाव ये बहुती कम समय में रेडी हो जाता है तो आईए बनाना शुरू करते हैं इसके लिए हम साथ से आठ कम तिखी वाली लाल मिर्च ले लेंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए पानी में बोईल कर लेंगे ताकि ये सोफ्ट हो जाएं अब हम पुलाव बनाना शुरू करते हैं कढ़ाई में थोड़ा सा कोकिंग ओयल डालेंगे ओयल जैसे ही गरम हो जाए आदा छोटा चमच जीरा और आदा छोटा चमच सरसो डाल देंगे अब हम इसमें बारी कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को भून लेंगे जैसे ही प्याज हमारे हलके से सोफ्ट होने लगें हम इसमें ताजा ग्रेट किया हुआ अधरक और लसन का पेस्ट डालेंगे ये मैंने ताजा ग्रेट किया हुआ है अगर आप लसन नहीं खाते हैं तो इसे स्किब भी कर सकते हैं लेकिन लसन डालने से पुलाव में टेस्ट भहुती बढ़ी आता है प्याज के साथ हम इसे भूनेंगे प्याज हमारे light pink color के हो गई है इस stage पर हम इसमें बारी कटी हुई शिमला मिर्च और बारी कटी हुई गाजर डाल देंगे उबले हुए थोड़े से मतर डाल देंगे और mix कर देंगे सबजियों को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इन्हें क्रंची रखना है क्रंची सबजियों का टेस्ट पुलाओं में बहुती बढ़िया लगता है अब हम इसमें बारी कटे हुए टामाटर डालेंगे ये मैंने दो मीडियम साइज के टमाटर को बारी कट किया हुआ है मिक्स कर देंगे अब हम इसमें मसाले डाल देते हैं स्वादा नुसार नमक डालेंगे ताकि टमाटर हमारे जल्दी से सोफ्ट हो जाएं आदा चोटा चमच लाल देगी मिश पाउडर डाल देंगे इससे पुलाओ में कलर बहुती बढ़ी आता है ये तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है और डेट चोटा चमच हम इसमें पाउभाजी मसाला डाल देंगे पाव भाजी मसाला डालने से पुलाव में टेस्ट बहुती बढ़ी आता है जिन मिर्चो को हमने बॉयल किया था उसे भी मैंने दरदरा पीस लिया है उसका पेस्ट भी हम इसमें डाल देंगे ये मैंने एक छोटा चमच पेस्ट इसमें डाला है आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग डाल सकते हैं मिक्स करेंगे थोड़ा सा हम पानी डाल देते हैं जिससे कि थोड़ी से सब्जिया हमारी सॉफ्ट हो जाएं गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और 2-3 मिनट के लिए हम मसाले को ढखकर पकाएंगे जिसे की टमाटर हमारे सोफ्ट हो जाएं दो से तीन मीनट हो गई है यह देखिए फ्रेंड्स Northern हमारे सोफ्ट हो गई है कितना बढ़ी हमारा मसाला बनकर रेडी हुआ है बहुत ही बढ़ी है खुश पुआ रही है पाव भाजी मसाला डालकर आप भी एक बार पुलाव जरूर बनाएं, आपको भी बहुती पसंद आएगा अब हम इसमें अपने उबले हुए चावल डाल देंगे ये मैंने एक कप चावल को बॉयल किया हुआ है बॉयल रैस की रेसिपी आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं अब हम इसमें अदरक के लच्छे और लंबी कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे बारी कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और टेस्ट के अकोर्डिंग निम्बू का रस डाल देंगे ये मैंने आधे निम्बू के रस का यूस किया है सबी चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे हलके हाथों से हम चावल को मिक्स करेंगे ताकि चावल हमारे तूटे नहीं ये देखिए फ्रेंड्स कितना बड़िया मुंबई स्ट्रीट स्टाइल पुलाव हमारा रेड़ी है गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और गर्मा गरम प्लेट में निकाल कर हम इसे सर्व करेंगे हाथों फ्रेंड्स पुलाव की रेशिपी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें थैंक्स फोर वाचिं गुट बाइ